आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर शाम के लिए कि प्रभु ने ये सुंदर शाम हमारे जीवन में दी और हम धन्यवादी हैं कि प्रभु ने हमें दिन भर में संभाला, दिन भर की हर एक खतरे मुसीबतों से संभाला और हर एक काम में परमेश्वर ने हमारी सहायता और मदद की। इस बात के लिए हम उस परमेश्वर पिता का धन्यवाद करें। तो आइए हम सब परमेश्वर के वचन से पढ़ें। भजन संहिता अट्ठाईस सात में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, यहोवा मेरा बल और मेरी ढाल है, उस पर भरोसा रखने से मेरे मन को हम मेरे मन को सहायता मिलती है, इसलिए मेरा हृदय प्रफुल्लित है और मैं गीत गाकर उसका धन्यवाद करूंगा। आमीन। हमारा बल, हमारी ढाल परमेश्वर है और हम उस पर भरोसा रखने से हमें हमारे जीवन में हर एक बात में हमें सहायता मिलती है। और परमेश्वर हमेशा अपने आनंद को हमारे हृदय में देता है, जिस आनंद को पाकर हम प्रफुल्लित होते हैं और उस आनंद को पाकर हम उस परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं कि जो आश्चर्य कर्म उसने हमारे जीवनों में किए हैं। तो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे और जितने भी लोग हमें फ़ोन कॉल्स करते हैं, मैसेजेस करते हैं, उन सब के लिए हम निरंतर प्रार्थना करते हैं और जो लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं उनके लिए भी हम परमेश्वर से प्रार्थना करें। तो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु, इस सुंदर समय के लिए मेरे प्रभु जी हम आपका धन्यवाद करते हैं। प्रभु जी सच में आपकी बड़ाई, आपकी प्रशंसा करते हैं प्रभु कि आप परमेश्वर महान हैं प्रभु, आप हमारे बल हैं, आप हमारी ढाल हैं प्रभु, आप राजाओं के राजा और प्रभुओं के प्रभु हैं पिता, आप हमारे उद्धार करने वाले परमेश्वर हैं पिता। हम धन्यवादी हैं प्रभु जी कि आप हमारे लिए प्रभु इस धरती पर आए प्रभु जी, आपने प्रभु हमारे लिए अपना बेशकीमती लहू दिया प्रभु जी और अपने प्राणों को हमारे लिए दिया प्रभु, ताकि परमेश्वर हम जब तुझ पर विश्वास करें, तेरे नाम पर विश्वास करें तो प्रभु हम नाश ना हो परंतु अनंत जीवन को पाएं, उद्धार को पाएं पिता परमेश्वर, अपने पापों की क्षमा को पाएं प्रभु। हम धन्यवाद करते हैं, तेरी बड़ाई करते हैं, तेरी प्रशंसा करते हैं प्रभु। पिता जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं मेरे प्रभु जी, प्रभु हर एक जन को तेरी उपस्थिति में लेकर आते हैं प्रभु। और पिता हम हर एक के जीवन के लिए तेरे, तेरा धन्यवाद करते हैं प्रभु कि आपने दिन भर में हर एक को संभाला प्रभु, धन्यवाद करते हैं। इस समय परमेश्वर आपका वचन कहता है, जहाँ एक या दो मेरे नाम से इकट्ठे होते हैं मैं उनके मध्य में होता हूँ। परमेश्वर हम सब प्रभु तेरी उपस्थिति में है परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं कि हम तेरी इस पवित्र उपस्थिति को महसूस कर सके। पवित्र आत्मा आप हर एक पर प्रभु अपना अनुग्रह करें पिता। प्रभु जी जिस प्रकार आपका वचन कहता है कि आप हमारे बल हैं, आप हमारी ढाल हैं और पिता परमेश्वर हमें सहायता आपकी ओर से मिलती है और हम पिता परमेश्वर आपके द्वारा प्रफुल्लित, हमारा हृदय आपके द्वारा प्रफुल्लित होता है। यीशु मसीह हम प्रार्थना करते हैं, इस वचन को हम हर एक के जीवन के लिए बोलते हैं प्रभु कि आप हर एक के जीवन के बल हैं पिता, आप हर एक के ढाल हैं, आप हर एक को बल प्रदान करें पिता परमेश्वर। प्रभु आप हर एक की ढाल बन जाइए प्रभु। आप खतरे मुसीबतों से, विपत्तियों से और जानलेवा बीमारियों से पिता, दर्द से, दुख तकलीफ से परमेश्वर हर एक की ढाल आप बन जाइए प्रभु। और पिता हर एक को आप नया बल प्राप्त प्रदान करें पिता परमेश्वर प्रभु। पिता जो कोई तुझ पर विश्वास करता है प्रभु जी, आप उनके प्रार्थना को, उनके निवेदनों को प्रभु आप पूरा करें प्रभु। जो तुझसे प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु, अपने प्रभु रिश्ते के लिए, अपनी बीमारियों के लिए प्रभु जी, अपने कर्जों के लिए पिता, अपने घर को बनाने के लिए पिता परमेश्वर, और प्रभु जो उनके जीवन में गलत डिसीजन आ चुके हैं पिता परमेश्वर, और गलत विपत्तियां जिनके जीवन में आ चुकी हैं प्रभु, उनके जीवन में सब कुछ गलत हो रहा है प्रभु यीशु तुझसे प्रार्थना करते हैं प्रभु, इस समय प्रभु जी आप उनकी सहायता कीजिए, क्योंकि प्रभु आपका वचन कहता है उस पर हमारा भरोसा है और हमारे मन को उससे सहायता मिलती है। यीशु मसीह आप हर एक की सहायता करें परमेश्वर। आप प्रभु जी हर एक को बीमारियों से निकालें बाहर और प्रभु जी उनकी सहायता करें ताकि परमेश्वर वो आपके नाम की जय जयकार और आपका नाम का धन्यवाद कर सकें प्रभु। जो कर्जे में है उन्हें कर्जे से निकालें प्रभु जी। जो पिता अपनी जॉब की टेंशन में है प्रभु, आप उनकी सहायता करें प्रभु। जिनके रिश्ते नहीं हो पाते हैं यीशु मसीह आप उनके रिश्तों को बनाएं परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु जिनको प्रभु घर बनाने में तकलीफ हो रही है, फाइनेंशियली प्रॉब्लम चल रहा है, यीशु मसीह आप हर एक की ज़रूरतों को पूरा करें प्रभु, ताकि प्रभु ये जब आप आपकी सहायता उनके जीवन में आए प्रभु तो उनका हृदय प्रफुल्लित होने पाए प्रभु, ताकि वो आनंद के जय जयकार करके आपकी स्तुति आपकी महिमा को करने पाए पिता परमेश्वर। प्यारे खुदावंद हम प्रार्थना करते हैं उन लोगों के लिए प्रभु जिनका कोई भी सहारा नहीं है परमेश्वर पिता, जिनको देखने वाला कोई नहीं है परमेश्वर पिता। आपका वचन उनसे कहता है कि मैं तुम्हारा बल हूँ, तुम्हारी ढाल हूँ। यीशु मसीह आप उनका बल बन जाइए, आप उनकी ढाल बन जाइए यीशु मसीह, आप उन्हें सहारा दीजिए, आप उनकी सहायता करिए और प्रभु उनके हृदय को प्रफुल्लित करिए परमेश्वर पिता। प्यारे खुदावंद जो अपनी संतान के लिए चिंतित हैं, उसके भविष्य के लिए चिंतित हैं, यीशु मसीह उस चिंताओं को दूर करिए, उनकी सहायता करिए प्रभु जी। पिता जो नशे की आदत में है प्रभु पिता, आप उन्हें उनसे छुटकारा दीजिए प्रभु, आप उनकी सहायता करिए प्रभु, उसे छोड़ने में उनकी सहायता और मदद कीजिए प्रभु जी। जिनके घर में लड़ाई झगड़े होते हैं परमेश्वर, उन लड़ाई झगड़ों से निकलने में आप उनकी सहायता करें प्रभु। आप उनके हृदय में परमेश्वर, आप उनके हृदय को प्रफुल्लित करें परमेश्वर पिता। प्यारे खुदावंद हर एक के परिवार पर तेरी सुख समृद्धि आशीषें बरकत प्रभु हर एक के जीवन में आए प्रभु। धन्यवाद प्रभु कि आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुन लिया है प्रभु और उसे ग्रहण किया प्रभु, और पिता उसका उत्तर हाँ और आमीन में दिया अपने वचन के अनुसार कि आप हमारे बल हैं, आप हमारी ढाल हैं और हमारे मन को सहायता तेरी ओर से मिलती है। प्रभु आप हर एक के हृदय को प्रफुल्लित करें ताकि हम सब मिलकर प्रभु तेरा धन्यवाद करें। प्रभु धन्यवाद, ये वचन हर एक के जीवन में पूरा कीजिए प्रभु। धन्यवाद प्रभु कि आज रात में हर एक को मीठी और अच्छी नींद प्रदान करें। प्रभु आपने हमारी प्रार्थना को सुन लिया, उसका उत्तर हाँ और आमीन में दिया। इस प्रार्थना को अपने उद्धारकर्ता मसीह यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन।